नमस्कार, मैं हूं महक और आप देख रहे हैं Jan Sandesh Times. Corona virus टीकाकरण को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल कोरोना वायरस के खिलाफ टीकाकरण को हथियार बताते हुए सरकार ने 21 जून से 18 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों के लिए निःशुल्क टीकाकरण की घोषणा की और अब स्वास्थ्य विशेषज्ञों के समूह ने कहा है कि बड़े पैमाने पर अंधाधुंध और अपूर्ण टीकाकरण से नए म्यूटेंट स्ट्रेन को बढ़ावा मिल सकता है। साथ ही साथ में ये भी कहा है कि जो लोग कोरोना वायरस से उभर चुके हैं उन्हें फिलहाल टीकाकरण की आवश्यकता नहीं है। विशेषज्ञों के समूह में एम्स के डॉक्टर भी शामिल हैं। कोरोना वायरस महामारी पर परामर्श देकर उस पर काबू पाने के लिए 2020 में समूह का गठन किया गया था। रिपोर्ट में कहा है कि देश में महामारी की मौजूदा स्थिति मांग करती है कि इस चरण में सभी आयु समूहों के लिए टीकाकरण को खोलने की जगह हमें महामारी संबंधी आंकड़ों से खुद को निर्देशित करना चाहिए। इंडियन पब्लिक हेल्थ एसोसिएशन और Indian association of preventive and social medicine के विशेषज्ञों ने प्रधानमंत्री मोदी को दी हुई रिपोर्ट में कहा है कि बच्चों सहित बड़े पैमाने पर टीकाकरण के बजाय कमजोर और जोखिम वाले लोगों का टीकाकरण कराना वर्तमान में आवश्यक है और सरकार का लक्ष्य होना चाहिए। रिपोर्ट में ये रेखांकित किया गया है कि कोरोना वायरस के खिलाफ वैक्सीन एक मजबूत हथियार है। इसका ये मतलब नहीं है कि इसे रोका जाना चाहिए और ना ही अंधाधुंध इस्तेमाल किया जाना चाहिए, बल्कि प्रभावी तरीके से अधिक फायदे के लिए रणनीति रूप से टीकाकरण करना चाहिए। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो हमारे Jan Sandesh Times चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं ऐसी किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।